Hi everybody, welcome to Abhimanu IAS, India's best platform for UPSC and State Civil Service Examination. मेरा नाम है Maninder and I am Punjab PCS rank 36। आज हम concepts in General Studies और एनवायरमेंटल सेक्शन के अंदर एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक करेंगे ecological succession के बारे में। ये सीरीज़ आपके सिविल सर्विसेज और UPSC और PCS के अंदर या state civil services, Haryana civil services और अदर ऐसे स्टेट सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस के अंदर काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। abhimanu IAS पिछले 23 इयर्स में मोर देन 2000 से ज़्यादा सिलेक्शंस दे चुका है, including toppers in UPSC and state civil services examinations. हम जो हैं एक नया बैच शुरू कर रहे हैं 2023 और 24 के लिए। अगर आप उस बैच में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़, अ, डिस्क्रिप्शन में, अ, लिंक दे रखा है, फ़ोन नंबर दे रखा है, आप उसके ऊपर क्लिक करके इसको हम रजिस्टर कर सकते हैं। तो चलिए without wasting any more time हम स्टार्ट करते हैं with the topic ecological succession. तो ecological succession क्या होता है उसके बारे में पहले देखेंगे। देखिए <clears throat> सपोज़ करो कि एक, अ, आइलैंड है जो अभी-अभी जो है, अ, आया है, अभी-अभी उसकी वोल्केनिक इरप्शन हुई है और एक आइलैंड इमर्ज हुआ है फ्रॉम the water. तो जब वो इमर्ज होगा फ्रॉम the water, है ना, अभी-अभी वोल्केनिक इरप्शन से एक लैंड, नई ज़मीन आई है पानी से ऊपर, तो वो एक बिल्कुल बैरन लैंड होगी। बैरन लैंड का मतलब है उसके ऊपर कोई भी इस टाइप का कोई, है ना, अ, हमारे पास कोई फॉरेस्ट या फिर कुछ ऐसा लाइफ नहीं होगी और बिल्कुल कम्प्लीटली एक बैरन लैंड होगी। सो let's say, अ, इस बैरन लैंड को आए ऑलमोस्ट 10,000 ईयर्स हो चुके हैं, लेकिन 10,000 साल के बाद जब ये ट्रांजिशन आता जाएगा तो धीरे-धीरे करके ये बैरन लैंड फॉरेस्ट में कन्वर्ट होती जाएगी ड्यू टू सम कंडीशंस, है ना। तो एक बैरन लैंड, एक बंजर ज़मीन जो बिल्कुल ही जहाँ पे एक लाइफ का कुछ एक नामो निशान नहीं था, वो ही एरिया के अंदर एक बहुत ही ज़्यादा बूमिंग लाइफ शुरू हो जाएगी, है ना, 10,000 15,000 सालों के अंदर अंदर। तो ऐसे, अ, नेचर में ये बड़ा इंटरेस्टिंग होता है कि ये पूरा का पूरा जो ट्रांजिशन होता है, ये चेंज जो होता है, अ, किसी भी एक पर्टिकुलर रीजन का, right from the barren to a very you know booming forest, इस पूरे ट्रांजिशन को, इस पूरे चेंज को, इस पूरे बदलाव को हम जो है ecological succession, अ, की कैटेगरी में डालते हैं। Ecological succession is nothing but it is a transition, uh, it is a transition of an ecosystem, uh, from a particular ecosystem to an, another ecosystem in a given time frame. तो एक समय में, एक जियोलॉजिकल टाइम स्केल के अंदर ये जो बदलाव होता है from a particular ecosystem to a different ecosystem, उसको हम ecological succession बोलते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको और देता हूँ। जैसे आपने ज़रूर देखा होगा कि कोई, अ, है ना, कोई वाटर बॉडी है हमारे पास एक, यानी कि सपोज़ करो कि हमारे पास एक पॉन्ड है, तो आपने ये पॉन्ड लेट से 2010, 2000 में देखा कि ये एक पॉन्ड है जो जिसमें पानी है, लेकिन जैसे ही 2010 आया जैसे ही 2010 या 2020 आया, 20 साल में क्या हुआ, ये पानी नहीं यहाँ पे रहा और यहाँ पे पेड़ पौधे जो है वो ग्रो हो गए हैं, मतलब प्लांट्स ग्रो हो गए हैं, फ्लोरा ग्रो हो गया है। तो आपने देखा होगा इस चीज़ को, डेफिनेटली कभी ना कभी आपने देखा होगा और बोला भी होगा यार ये तो पहले कहीं पानी होता था, अब तो ये बिल्कुल ही है ना ये चीज़ बन गई है। तो ऐसा क्या हुआ इस पर्टिकुलर यू नो इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर कि एक वाटर बॉडी से एक वाटर बॉडी से एक फ्लोरल बॉडी बन गया है, मतलब एक है ना ऐसे पेड़ पौधे हो गए हैं। तो ये पूरी सिचुएशन को, ये पूरे ट्रांसफॉर्मेशन को हम ecological succession बोलते हैं। So ecological succession is the change from one ecosystem to another ecosystem. Although इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल फैक्टर यूट्रोफिकेशन हो सकता है, लेकिन स्टिल मतलब ये ट्रांजिशन क्यों हो रहा है, ये बदलाव क्यों हो रहा है, ये चेंज क्यों हो रहा है, उस चीज़ को अंडरस्टैंड करने के प्रोसेस को हम ecological succession बोलते हैं। जैसे इस डायग्राम के अंदर आप देखो तो इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि बेयर रॉक है, मतलब यहाँ पे अभी तक कोई लाइफ नहीं है, लेकिन धीरे धीरे करके छोटे मोटे जो माइक्रो प्लांट्स है, लाइकन्स और छोटे प्लांट्स, स्मॉल प्लांट्स ये आने शुरू हो गए हैं अगर आप देख रहे हो तो। ऐसे करके उसके बाद ये स्पीशीज़ जो होंगी, जो स्टार्टिंग वाली स्पीशीज़ होंगी जिन्होंने सबसे पहले कॉलोनाइज़ किया होगा इस एरिया को, उसको हम पायनियर स्पीशीज़ बोलेंगे। धीरे धीरे करके ये इंटरमीडिएट स्पीशीज़ आ जाएंगी यहाँ पे, और फाइनली जो स्पीशीज़ यहाँ पे अडेप्ट करेंगी और स्टेबल हो जाएंगी और उसके बाद काफ़ी समय तक ये स्टेबल रहेंगी, ऐसी स्पीशीज़ को हम क्लाइमेक्स कम्युनिटी बोलते हैं कि ये क्लाइमेक्स कम्युनिटी में पहुंच चुका है ये पूरा का पूरा सिस्टम। तो ऐसे सक्सेशन को हम प्राइमरी सक्सेशन जो है वो बोलते हैं। जैसे इसके अंदर जैसे मैंने आपको बताया कि एक पॉन्ड था और धीरे धीरे करके उस पॉन्ड के अंदर आप देख रहे हो कि कैसे है ना, आ, है ना, ये देखो फ्लोरल बन गया ये पॉन्ड। तो अगर वन से एट की हम ट्रांजिशन देखें तो ये ट्रांजिशन ऐसे हुई है, तो कम्प्लीटली आते आते ये पूरा फॉरेस्ट में कन्वर्ट हो गया। तो इस पर्टिकुलर चीज़ को हम ecological succession की कैटेगरी में डालते हैं। अब ecological succession दो टाइप से हो सकते हैं, एक को हम ऑटोजेनिक सक्सेशन बोलते हैं और एक को हम एलोजेनिक सक्सेशन बोलते हैं। ऑटोजेनिक सक्सेशन का मतलब होता है जब ये ट्रांजिशन, ये ट्रांसफॉर्मेशन, ये चेंज खुद खुद हो रहा हो, अपने आप हो रहा हो। एलोजेनिक सक्सेशन का मतलब होता है कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से ये ट्रांजिशन हो गया है। For example let's say autogenic में तो टाइम स्केल बहुत ज़्यादा चाहिए, लेकिन एलोजेनिक में कोई फॉरेस्ट फायर हो गया या फिर कुछ एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़, कुछ ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से उस Ecosystem में ट्रांजिशन आ गया। तो ऐसी एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से जो ट्रांजिशन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, एलोजेनिक ट्रांजिशन। एलोजेनिक ट्रांजिशन उसको बोला जाता है। तो I hope आपको ecological succession का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मेरा नाम है मनिंदर और आप देख रहे थे abhimanu IAS। Thank you everybody.